Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. तो UPPCS के last one month में कंप्लीट जितने फैक्ट हैं सब कवर करने के लिए हमने एक crash course शुरू किया था। mediaeval history से शुरुआत की थी, मध्यकालीन भारत से दिल्ली सल्तनत शुरू किया था, जिसमें पांच वंश हैं, दो हमने कवर कर लिए हैं। पहला था गुलाम वंश, दूसरा था खिलजी वंश। अब यहाँ पे तीन और जो वंश बचे हैं उसे कवर कर लेंगे। तुगलक बचा था, सैयद बचा था, लोदी। तो तीन वीडियो में पूरा दिल्ली सल्तनत कंप्लीट हो जाएगा सारे फैक्ट के साथ, जो पहले भी पूछे जा चुके हैं, आगे भी पूछे ही जाएंगे। तो यहाँ शुरू करते हैं। टोटल कितने इसमें शासक हुए तुगलक वंश में, तो आठ शासक हुए। इसका टाइम पीरियड याद होना चाहिए, तो तेरह सौ बीस से चौदह सौ चौदह तक था इसका टाइम पीरियड तुगलक वंश का। सबसे लंबा वंश दिल्ली सल्तनत का कौन सा था, तो यही तुगलक वंश। और इससे पहले वाला जो हमने खिलजी वंश पढ़ा था वो सबसे छोटे टाइम पीरियड के लिए था। और इसमें आठों शासक हमें नहीं पढ़ने हैं, केवल चार महत्वपूर्ण हैं, तो केवल चार ही हम पढ़ेंगे। तो पहला इसमें शासक है गयासुद्दीन तुगलक, जिसने तुगलक वंश की स्थापना की थी तेरह सौ बीस में, तेरह सौ बीस से तेरह सौ पच्चीस तक रहा। सभी का टाइम पीरियड, पीरियड इंपॉर्टेंट है नहीं। यहाँ पे तुगलक वंश का पूरा टाइम पीरियड आपको पता होना चाहिए, तेरह सौ बीस से चौदह सौ चौदह, तेरह सौ बीस से चौदह सौ चौदह। अब यहाँ पे पहला जो शासक हो गया गयासुद्दीन तुगलक, दूसरा है मोहम्मद बिन तुगलक, जिसके बारे में हमें डिटेल में पढ़ना है, और फिरोज शाह तुगलक के बारे में जो जो इसने विभाग की स्थापना की वो सब हमें कंप्लीट पढ़ना है। तो अंतिम अगर शासक पूछा जाए तो नासिरुद्दीन मोहम्मद तुगलक था। इसके बीच में कई शासक आए, ले-, लेकिन वो हमारे लिए उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। गयासुद्दीन तुगलक इंपॉर्टेंट है, मोहम्मद बिन तुगलक और फिरोज शाह तुगलक। तो गयासुद्दीन तुगलक के बारे में तेरह सौ बीस से तेरह सौ पच्चीस तक था। ये पहले कहाँ का राज्यपाल था पूछा जाए तो ये पहले दीपालपुर का राज्यपाल था गयासुद्दीन तुगलक। इसने किसकी उपाधि धारण की थी? गाजी की उपाधि धारण की थी। मध्यकालीन भारत में सर्वसम्मति से चुना जाने वाला ये पहला शासक था। मध्यकालीन भारत की बात करें तो सब लोग राजी थे गयासुद्दीन तुगलक को चुनने के लिए। सुल्तान बनने के पश्चात इसने कौन सी नीति अपनाई, तो एक नीति का नाम था रस्म मियाना। रस्म मियाना नीति किसने अपनाई थी? गयासुद्दीन तुगलक ने, जो कि एक मध्यम मार्ग की नीति थी। मतलब ये ज़्यादा कड़क भी नहीं था, ज़्यादा नर्म भी नहीं था। और इसने सिविल मामले में तो इसने उदारता दिखाई थी, लेकिन सैन्य मामले में ये काफ़ी कठोर था। इसकी उदारता के कुछ उदाहरण हैं, जैसे खुद मुकद्दम चौधरी का जो कर लेने का अधिकार था, जो हमने देखा था कि अलाउद्दीन खिलजी ने इनका अधिकार छीन लिया था, लेकिन गयासुद्दीन तुगलक ने फिर से बहाल कर दिया इनका अधिकार, खुद मुकद्दम चौधरी को कर लेने की छूट दे दी। कर की दर घटा दी। जो अलाउद्दीन खिलजी था उसके टाइम पे फिफ्टी परसेंट कर लिया जाता था, सबसे ज़्यादा कर लिया जाता था, लेकिन गयासुद्दीन तुगलक ने थर्टी थ्री परसेंट कर कर दिया, one point three, one point three आपको लिखा मिल सकता है या फिर थर्टी थ्री परसेंट। जितने भी हम यहाँ फैक्ट देख रहे हैं सब UPPCS में स्टेटमेंट वाइज पूछे जा सकते हैं। गयासुद्दीन तुगलक के बारे में एक चीज़ और है कि इसने सिंचाई हेतु तो नहर निर्माण करने वाला ये पहला शासक था। दिल्ली सल्तनत की बात करें तो पहली बार नहर निर्माण किसने किया था? गयासुद्दीन तुगलक ने।
इसने एक शहर की स्थापना कराई थी जिसका नाम था तुगलकाबाद। तुगलकाबाद शहर की स्थापना गयासुद्दीन तुगलक। अभी बहुत सारे शहर की स्थापना मिलेगी फिरोज शाह तुगलक तक, लेकिन ये वाला इंपॉर्टेंट है। तुगलकाबाद किसने स्थापना करवाई? गयासुद्दीन तुगलक ने। इसमें जो एक किला बनवाया था उसकी दीवारें झुकी हुई थी तो उसे सलामी दीवारें कहते हैं। या यातायात निर्माण कराया इसने काफ़ी। डाक चौकियों की स्थापना किसने करवाई करवाई थी? गयासुद्दीन तुगलक ने। और इसका वर्णन कौन करता है? इब्न बतूता, जो कि मोरक्को का यात्री था। पेंशन विभाग की भी स्थापना कराई थी गयासुद्दीन तुगलक ने। सैन्य मामले जो इसके थे इसमें ये कड़क था, किसके जैसा? अलाउद्दीन खिलजी के जैसा। जो कड़ाई अलाउद्दीन खिलजी ने बरती थी सेना के मामले में, वही गयासुद्दीन तुगलक ने भी बरती। सैनिकों को नगद वेतन देता था, हुलिया लिखता था सैनिकों का, घोड़ों को दागने की प्रथा थी इसके टाइम पे भी। दिल्ली सल्तनत का पहला ऐसा शासक था ये जिसने दक्षिण भारत के राज्यों को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया था। इससे पहले देवगिरी वगैरह को अलाउद्दीन खिलजी ने भी जीता था, लेकिन वो जीत के उन्हीं को वापस कर देता था, अपने राज्य में नहीं मिलाता था, दिल्ली सल्तनत में नहीं मिलाता था। लेकिन गयासुद्दीन तुगलक पहला शासक था जिसने दक्षिण भारत को भी जीता था, जिसमें शामिल है तेलंगाना या फिर इसी को वारंगल कहते थे। तेरह सौ पच्चीस को में इसको जीता था। और ये गयासुद्दीन तुगलक यहाँ पे आक्रमण करने नहीं गया था, यहाँ पे गया था जौना खान, जो जो कि बाद में मोहम्मद बिन तुगलक बना था। और जौना खान ने तेलंगाना का नाम बदल के क्या रखा था? सुल्तानपुर। तो ये सभी स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अंतिम सैन्य अभियान जो था गयासुद्दीन तुगलक का, वो था बंगाल का अभियान, जो कि बुगरा खां ने किया था। बुगरा खां था बलबन का बेटा। बलबन का बेटा बंगाल में विद्रोह करता है किसके टाइम पे? गयासुद्दीन तुगलक के टाइम पे। और यहीं बंगाल से जब आ रहे थे गयासुद्दीन तुगलक, तो उन्होंने निजामुद्दीन औलिया को एक संदेश भेजा था। उनका मतभेद था निजामुद्दीन औलिया से। तो उन्होंने कहा था कि आप या तो पाँच लाख टंका राजकोष में जमा करवा दो या फिर दिल्ली छोड़ दो। तो औलिया ने कहा था हनूस दिल्ली दूर है, मतलब हुजूर दिल्ली अभी दूर है। तो वो दिल्ली तक पहुंच भी नहीं पाए थे गयासुद्दीन तुगलक, तब तक उनकी मृत्यु हो गई थी। कैसे हुई थी? तो एक अहमद गयास नाम अयास नाम के एक व्यक्ति ने लकड़ी का महल बनवाया था, जिसके नीचे वहाँ पे उत्सव मनाने के लिए एक प्रोग्राम था, वहीं पे दब के गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो गई। कहा जाता है कि ये जो षड्यंत्र था ये जौना खां यानी मोहम्मद बिन तुगलक ने रचाया था, लेकिन ये जो महल था किसने बनाया था? तो अहमद अयास ने। तो गयासुद्दीन तुगलक की यहाँ पे कहानी खत्म हो गई। इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें क्या क्या थी? तो तु, ये नहर का निर्माण पहली बार कराया था, तुगलका तुगलकाबाद शहर, यातायात निर्माण, डाक चौकियाँ, पेंशन विभाग, सैन्य मामले में अलाउद्दीन खिलजी जैसा ही था। इसके अलावा यहाँ पे पहली बार दक्षिण भारत को जीतने वाला गयासुद्दीन तुगलक था। अंतिम सैन्य अभियान इसका बंगाल का था। आगे बात करेंगे मोहम्मद बिन तुगलक की, जो कि 1325 से तेरह सौ इक्यावन तक रहा। 1325 से तेरह सौ इक्यावन कहा जाता है दिल्ली सल्तनत का सबसे विद्वान व्यक्ति यही था। विद्वान था, धार्मिक था, इसका वैज्ञानिक दृष्टिकोण था, भूगोल में इसकी रुचि थी, तो काफ़ी काफ़ी लैंग्वेजेस को भी ये जानता था, हिंदी, संस्कृत, फारसी वगैरह सब जानता था ये। लेकिन इसकी जो नीतियाँ थी, अगर राजा के हिसाब से देखा जाए तो इसकी सारी नीतियाँ लगभग फेल हो गई थी, तो इसलिए इसे अंतर्विरोधों का सामंजस्य कहा जाता है मोहम्मद बिन तुगलक को। बचपन का नाम था जौना खां।
इसी जौना खां नाम पे बाद में फिरोज शाह तुगलक जो है जौनपुर की स्थापना करता है, वो आगे देखेंगे अभी हम। मोहम्मद बिन तुगलक की उपाधि थी अमीर उल मोमनीन। अमीर उल मोमनीन किसकी उपाधि थी? मोहम्मद बिन तुगलक की। ये होली जैसे समारोह में शामिल होता था, हिंदुओं के कई त्योहारों में शामिल होता था, योगियों संतियों संतों से बातचीत करता था। जिन प्रभा सूरी जो कि एक जैन संत थे, उनको एक हज़ार गाय दान में दी थी इसने। जम्बू जी और राजशेखर को संरक्षण प्रदान किया था। पूछा जा सकता है जम्बू जी और राजशेखर जो काफ़ी प्रसिद्ध विद्वान थे, उनको किसने संरक्षण दिया? मोहम्मद बिन तुगलक ने। दिल्ली का ये पहला सुल्तान था जिसने निजामुद्दीन जो चिश्ती की दरगाह है अजमेर में, वहाँ पे जियारत की थी। जियारत मतलब धार्मिक यात्रा। और सैयद मसूर गाजी अली की जो दरगाह है बहराइच में उत्तर प्रदेश में, यहाँ पे भी जियारत की थी। तो दोनों जगह कौन गया था? तो यही था मोहम्मद बिन तुगलक। और इसकी जो सहिष्णुता थी, जिसे हिंदू धर्म के जो लोग थे उनको बहुत ऊंचे ऊंचे पद इसने प्रदान किए थे मोहम्मद बिन तुगलक ने। इसी कारण कुछ इतिहासकार जैसे इतिहासकार बर्नी और इसामी ने इसे विधर्मी कहा है। मोहम्मद बिन तुगलक को विधर्मी किसने कहा है? बर्नी और इसामी ने। नस्लवाद के स्थान पर इसने योग्यता को महत्व दिया था। इसने एक वजीर को नियुक्त किया अपना, जो सबसे बड़ा पद होता है वजीर, उस पर हिंदू को रखा था जिसका नाम था साईं राज। इसने अपने जो राजनयिक संबंध है वो विदेशों के साथ भी, विदेशों में भी बनाए थे। मिस्र, सीरिया, इराक, ईरान, चीन वगैरह के साथ इसके अच्छे संबंध थे। इसके टाइम पे ही मोरक्को का यात्री इब्न बतूता भारत आया था। कब आया था? तेरह सौ तैंतीस में। तेरह सौ तैंतीस में मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे मोरक्को से आया कौन? इब्न बतूता। और पहले इसको काजी के पद पे नियुक्त किया गया मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में, लेकिन बाद में चीन का राजदूत बना के भेजा गया था इसे भारत की तरफ से। इसके अलावा एक विभाग की इसने स्थापना कराई कराई जो काफ़ी फेमस है, अमीर ए कोही। अमीर ए कोही विभाग की स्थापना किसने कराई? मोहम्मद बिन तुगलक ने। किसके लिए था अमीर ए कोही? कृषि से संबंधित था। कुछ योजनाएं इसकी हैं जिसका क्रम पूछा जाता है, पहले कौन सी लागू हुई फिर कौन सी लागू हुई। तो पहला है दोआब में कर वृद्धि, जो गंगा यमुना का दोआब था वहाँ पे कर वृद्धि कर दी तेरह सौ पच्चीस में ही सबसे पहले इसका काम किया इसने। और इसी कारण इसको विरोध का भी सामना करना पड़ा किसानों का, क्योंकि उसी टाइम अकाल वगैरह पड़ गया था। ऋण ऋण व्यवस्था की थी इसने, कृषि ऋण दिया जाता था किसके टाइम पे? मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे। राजधानी परिवर्तन कराया इसने, दिल्ली से दौलताबाद करा दिया राजधानी, दक्षिण भारत में करा दिया। कब कराया ये? तेरह सौ छब्बीस सत्ताईस के बीच में। लेकिन बाद में फिर से दिल्ली लाया गया क्योंकि वो सफल नहीं हो सका। कुछ लोग जो थे यहाँ के दिल्ली के, वो गुस्सा हो गए, वो सबको लोगों को भी ले जाता था, दिल्ली के जो लोग थे उनको ले जाके कहता था कि आप भी दौलताबाद आओ, लेकिन लोगों को दिल्ली ज़्यादा पसंद था। तो इस वजह से भी विद्रोह का कारण बना इसके खिलाफ। प्रतीकात्मक मुद्रा का चलन इसने किया, चांदी की जगह पे कांसे की मुद्रा का चलन इसने करवाया तेरह सौ उनतीस तीस में। जो भी ये भी एक फेल ही रहा इसका, क्योंकि जगह जगह लोग टकसाल बना के कांसे के सिक्के ढाल लेते थे खुद से, उसके ऊपर कोई निगरानी नहीं थी। खुरासान का अभियान किया जिसमें एक साल के पहले ही मतलब सारे सैनिकों को, बहुत सारे सैनिक रखे इस अभियान के लिए, खुरासान अभियान के लिए, और सबको एक साल की प्रीपेड सैलरी दे दी, मतलब पहले ही एक साल की आगे की सैलरी दे दी। और ये अभियान पूरी तरह से फेल रहा, तेरह सौ तीस से इकतीस के बीच में हुआ था। उसके बाद कराचिल का अभियान हुआ जो कि पहाड़ों पे होना था, इसलिए सैनिक वहाँ पे काफ़ी सैनिक मर गए और ये भी इसका फेल रहा तेरह सौ सैंतीस अड़तीस का अभियान।
फिर से इसका एक बार क्रम देख लीजिए। दोआब में कर वृद्धि, फिर राजधानी परिवर्तन, प्रति, प्रतीकात्मक मुद्रा का चलन, खुरासान अभियान, कराची अभियान, यही चीज़ें पूछी जाती हैं। जो यहाँ पे पांच चीज़ें ज़्यादा पूछी जाती हैं, दोआब कर वृद्धि, राजधानी परिवर्तन, प्रतीकात्मक मुद्रा का चलन, खुरासान अभियान, कराची अभियान, ये कई बार आपको एग्जाम में मिल सकता है, क्रम यही अरेंज करना है। फिर साम्राज्य विस्तार और विद्रोह के बारे में इसमें तो मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे पूरा हिंदुस्तान इसने जीता था, किसे छोड़कर, कश्मीर और बलूचिस्तान को छोड़ के। लेकिन मरने से पहले इसके, जब मरने वाला था उसके पहले पूरा दक्षिण भारत जो है इसका आज़ाद हो चुका था, जगह जगह विद्रोह हो रहे थे। जीता इसने खूब था लेकिन लास्ट में सब गंवा दिया। प्रमुख विद्रोह जो इसके टाइम पे हुए, पहला था बहाउद्दीन का विद्रोह जो कि कर्नाटक में हुआ था, गुलबर्गा में। जलालुद्दीन एहसान का विद्रोह जो कि इसने जाके मदुरई सल्तनत की स्थापना कर दी थी 1333 में। पूछा जा सकता है मदुरई सल्तनत की स्थापना किसने की, जलालुद्दीन एहसा एहसान ने। फिर अमीर सादा का विद्रोह हुआ था, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। हरिहर बुक्का का विद्रोह इंपॉर्टेंट है, विजयनगर की स्थापना की थी हरिहर बुक्का ने 1336 में। उस टाइम पे अगर पूछा जाए दिल्ली सल्तनत का शासक कौन था तो मोहम्मद बिन तुगलक। अलाउद्दीन बहमन शाह यानी हसन गंगू द्वारा बहमनी सल्तनत की स्थापना इसी के टाइम पे की गई। तो दो जो एक प्रसिद्ध वंश है, विजयनगर वंश और यहाँ पे बहमनी वंश, दोनों की स्थापना हुई मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे। विजयनगर 1336 में, बहमनी 1346 में स्थापना बहमनी वंश की की थी अलाउद्दीन बहमन शाह शाह ने, जिसे हसन गंगू भी कहा जाता था। विजयनगर शासन में आपको पता होगा चार वंश थे, संगम, सालू, तुलु, उसके बाद अरिवीडु। तो ये क्रम भी पूछा जाता है। विजयनगर के तीन तीन वंश कौन कौन से थे, संगम, सालुव, तुलुव और अरिवीडु, जिसमें से तुलु वंश जो था उसका उसी में आते थे कृष्णदेव राय, जो काफ़ी फेमस भी हैं। आगे बहमनी सल्तनत के पतन के बाद जो कुछ छोटे छोटे राजवंश बने थे उसमें बीजापुर था जिसमें आदिल शाही वंश था, अहमदनगर में निजाम शाही वंश था, बरार में इमाम शाही वंश था। और ये बरार जो है एक तालीकोटा का युद्ध हुआ था विजयनगर के खिलाफ, विजयनगर को इस तालीकोटा के युद्ध में पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था। इस युद्ध में इसको पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया था विजयनगर को, जिसमें बरार शामिल नहीं था, बाकी सब विरोधी बन गए थे किसके, विजयनगर के। गोलकुंडा में थी कुतुब शाही वंश, बीदर में था बीदर शाही वंश, इसमें बरार शामिल नहीं था बस तालीकोटा वाले में। बाकी दिल्ली बहमनी सल्तनत के बाद इतने राज्यों की स्थापना हुई थी। आगे बात करेंगे मोहम्मद बिन तुगलक, यहाँ MBT जो लिखा है मोहम्मद बिन तुगलक है, ने उस्र और जकात को छोड़ के जितने कर लिए जाते थे सब खत्म कर दिए थे। तो ये एक अच्छा इसका साइन था। अब मोहम्मद बिन तुगलक का जो अंतिम अभियान था जिसके बाद इसकी मृत्यु हो गई थी वो था घट्टा अभियान, और इसकी मृत्यु हुई 20 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को। 20 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन में इक्यावन को बुखार से इसकी मृत्यु हो गई थी। और इसका वर्णन किस में मिलता है तो मुंतखब उल तवारीख में इसका वर्णन मिलता है, जो कि पुस्तक किसकी, बदायूनी की। तवारीख नाम की पुस्तक मुंतखब उल तवारीख पुस्तक किसकी है, बदायूनी की। और इसमें इसने लिखा है कि राजा को प्रजा से और प्रजा को राजा से मुक्ति मिल गई। तो इतना खराब इसके मरने के बाद लोगों ने कहा था, मोहम्मद बिन तुगलक के मरने के बाद। आगे बात करेंगे, इसने बहुत अच्छे अच्छे काम किए लेकिन कोई भी सफल नहीं हो पाए थे, बस हमें इसके काम याद रखने हैं।
तीसरा इंपॉर्टेंट शासक जो तुगलक वंश का था वो था फिरोज शाह तुगलक, तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी के बीच रहा ये, और ये मोहम्मद बिन तुगलक का चचेरा भाई था। इक्कीस मार्च तेरह सौ इक्यावन में घट्टा में ही, जहाँ पे मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हुई थी, वहीं पे इसने अपना राज्याभिषेक कराया। उसके बाद अगस्त में आके तेरह सौ इक्यावन में ही दिल्ली में भी कराया था। तो इसने दो बार राज्याभिषेक कराया। हिस्ट्री में आपको दो बार राज्याभिषेक करना, करने वाले जो नाम है वो बहुत कम मिलते हैं। तो एक तो हो गया फिरोज शाह तुगलक, औरंगजेब ने भी दो बार कराया था राज्याभिषेक, और शिवाजी ने भी दो बार कराया था। तो फिरोज शाह तुगलक, औरंगजेब और शिवाजी, ये सब फैक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके अलावा जितनी भी नरमी बरती थी मोहम्मद बिन तुगलक ने, वो सब दूर कर दी किसने? फिरोज शाह तुगलक ने। इसने बस मुस्लिम उलेमा, उलेमा जो थे, उलेमा जो कहते हैं मुस्लिम एक धार्मिक स्थान होता है, धार्मिक पद, उनको खुश करने की कोशिश की थी फिरोज शाह तुगलक ने। तो इसकी नीति जो थी ये कट्टर धार्मिक नीति थी, नीति थी, जबकि मोहम्मद बिन तुगलक जो था सहिष्णु था। उलेमाओं को उच्च पद पर रखा इसने, ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया। नॉर्मली जो है जजिया कर ब्राह्मणों पर नहीं लगता था, लेकिन फिरोज शाह तुगलक ने लगाया था। धर्मांतरण को बढ़ावा दिया, लोगों को मुस्लिम बनाने पर विवश किया, महिलाओं को सूफी संतों से मिलने पर रोक लगा दी उलेमाओं के कहने पे। सैयद सलार मसूद गाजी बहराइच, यानी जो जहाँ पे यात्रा की थी किसने, मोहम्मद बिन तुगलक ने एक बार यात्रा की थी, इसने दो बार यात्रा की थी सैयद सलार मसूद गाजी, जो कि मज़ार जो कि बहराइच में स्थित है, यहाँ की दो बार जियारत की फिरोज शाह तुगलक ने। अमीरों को खुश करने के लिए और क्या किया, तो अमीरों का जो पद था उसको वंशानुगत बना दिया, अमीरों को जागीर देना शुरू कर दिया, भारी वेतन दिए जाते थे अमीरों को, तो ये सब काम किए खुश करने के लिए अमीरों को। इस सब से जो भ्रष्टाचार है उसको बढ़ावा मिला, क्योंकि लोगों के पास ज़्यादा धन एक लुटाया जा रहा था धन फिरोज शाह तुगलक के टाइम पे। इससे जो राजकोष था वो भी घटने लगा था और पूरा तुगलक वंश का धीरे धीरे पतन होना शुरू हो गया था। आर्थिक सुधार में क्या क्या किया फिरोज शाह तुगलक ने, तो वार्षिक आय ब्यौरा तैयार करवाया। पूछा जा सकता है वार्षिक आय का ब्यौरा किसने बनवाया था, फिरोज शाह तुगलक ने। इसके अनुसार दिल्ली सल्तनत की वार्षिक आय उस टाइम पे जो थी वो थी छः करोड़ पचहत्तर लाख टंका। फिरोज शाह तुगलक ने तेईस तरह के कर को समाप्त करके उसकी जगह चार कर निर्धारित कर दिए, जिसमें सभी टैक्स, बाकी के टैक्स इसी में समाहित कर दिए गए। कौन कौन से चार थे? खराज, खुम्स, जजिया और जकात। खराज, खुम्स, जजिया, जकात किसके टैक्स थे? फिरोज शाह तुगलक के। इसके अलावा एक अलग से टैक्स इसने लगाया जिसका नाम था हक ए शर्ब, जो कि सिंचाई टैक्स था। सबसे ज़्यादा सर्वाधिक नहरें अगर पूछा जाए किसके टाइम पे बनी थी, तो फिरोज शाह तुगलक के टाइम पे। सबसे पहले नहरों का निर्माण किसने कराया था? गयासुद्दीन तुगलक ने। सबसे ज़्यादा नहरें किसके टाइम पे बनी? फिरोज शाह तुगलक के टाइम पे। ये जो हक ए सर्व टैक्स था वो केवल टेन परसेंट लगता था, टेन परसेंट हक ए सर्व टैक्स। फिर इसके बारे में पूछा जाता है कि दो नहरें थी, राजबाही नहर और उलूगबाही नहर। ये सबसे बड़ी नहर थी उस टाइम पे, तो इनका नाम भी आ सकता है एग्जाम में।
नगर का जो वर्णन, नहर जो है, इनका वर्णन किसने किया है? तो एक पुस्तक है जिसका नाम है तारीख़ मुबारक शाही। तारीख़ मुबारक शाही पुस्तक का नाम इसके लेखक पूछे जा सकते हैं। इसके लेखक हैं याहिया बिन अहमद सरहिंदी। याहिया बिन अहमद सरहिंदी की पुस्तक तारीख़ मुबारक शाही से पता चलता है इसकी नहरों के बारे में, फिरोज शाह तुगलक की नहरों के बारे में। आगे कुछ विभाग की स्थापना कराई थी जो मैचिंग में हमेशा पूछा जाता है। दारुल सफ़ा विभाग चिकित्सालय से संबंधित है, दीवान खैरात दान विभाग से संबंधित है, दीवान इस्तिहाक पेंशन विभाग से संबंधित है, दीवान दफ्तर रोजगार से संबंधित था, दीवान बंदगान दास विभाग से संबंधित है। एक अलग दास विभाग की स्थापना कराई, पेंशन विभाग की, रोजगार की, दान विभाग की, चिकित्सालय की। इसके पहले हमने एक और इम्पोर्टेंट विभाग पढ़ा था, अमीर कोही, जो कि हमने मोहम्मद बिन तुगलक में पढ़ा था, कृषि के लिए था वो। और उस अमीर कोही को भी इसने सुदृढ़ किया था फिरोज शाह तुगलक ने। फिरोज शाह तुगलक ने जो खुतबा पढ़ा था, कोई नया शासक बनता था तो अपने नाम से खुतबा पढ़ता था। उस खुतबे में एक तरह का भाषण होता था जिसमें पिछले जितने शासक होते थे सबका नाम लिया जाता था। लेकिन फिरोज शाह तुगलक ने कुतुबुद्दीन ऐबक का नाम नहीं लिया था, जो कि गुलाम वंश का पहला शासक था, दिल्ली सल्तनत का पहला शासक था कुतुबुद्दीन ऐबक, उसका नाम इसने नहीं लिया क्योंकि ये दास कहा जाता था कुतुबुद्दीन ऐबक। फिर आता है जगन्नाथ मंदिर को भी इसने नुकसान पहुंचाया था फिरोज शाह तुगलक ने। ये सब ऐसे काम करता था जो मुस्लिम को, मुस्लिमों को खुश रखे। बगीचे लगवाए थे इसने बहुत सारे, जिसमें 1200 बगीचे शामिल हैं। कहा जाता है इसने 1200 बगीचे लगवाए थे। कारखानों का निर्माण कराया, 36 कारखाने कहे जाते हैं कि इसने निर्माण कराया था। दासों के निर्यात पर रोक लगा दी थी, उनके लिए एक अलग विभाग ही बना दिया था जिसका नाम था दीवाने बंदगान। तो बहुत दासों की संख्या बहुत ज़्यादा हुई हो गई थी। तो दास उस टाइम पे ज़रूरी थे, बेचे खरीदे जाते थे, लेकिन इतने दास हो जाएंगे तो अर्थव्यवस्था खराब हो जाएगी, तो इस तरह से भी अर्थव्यवस्था खराब हुई थी। स्थापत्य की बात करें तो इसने एक अलग विभाग का निर्माण कराया जिसका नाम था लोक निर्माण विभाग। लोक विभाग निर्माण की स्थापना किसने कराई? फिरोज शाह तुगलक ने। इसके अलावा कई सारी मस्जिद बनवाई, काली मस्जिद, खिड़की मस्जिद, बेगमपुरी मस्जिद इसमें फेमस है, काली मस्जिद, खिड़की मस्जिद और बेगमपुरी मस्जिद। दिल्ली में एक मदरसा भी बनवाया जिसका नाम था मदरसा ए फिरोज शाही। पुराने जितने भी भवन थे सबका पुनर्निर्माण करा पुनर्निर्माण कराया इसने। कुतुब मीनार का पुनर्निर्माण, अलाई दरवाज़ा का, हौजे खास का, हज़ार सितून जो कि अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाया था, लाल गुम्बद औलिया का जो निजामुद्दीन औलिया का लाल गुम्बद है, सबका इसने पुनर्निर्माण कराया, उसका देखरेख कराई। उसके बाद आता है तेरह सौ अट्ठावन में टोपरा और मेरठ का जो पाषाण स्तंभ था, अशोक स्तंभ, टोपरा में स्थित था और मेरठ में, उसको लाके फिरोज शाह कोटला दिल्ली में रखवा दिया। कब रखवाया था ये? तेरह सौ अट्ठावन में। बहुत सारे नगरों की स्थापना कराई थी फिरोज शाह तुगलक में तुगलक ने, जिसमें जो इंपॉर्टेंट है जौनपुर है, हिसार है, फिरोजाबाद है, फिरोजपुर है, फिरोज शाह कोटला है, फतेहाबाद। सब में लगभग फिरोज फिरोज लगा हुआ है, फतेहाबाद, फिरोज शाह कोटला, फिरोजपुर, फिरोज फिरोजाबाद। इसके अलावा हिसार है और जौनपुर जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जौनपुर की स्थापना किसके नाम पर करवाई थी? जौना खां के नाम पर, जो कि इसका भाई था मोहम्मद बिन तुगलक जिसका नाम था।
आगे बात करेंगे, इसने अपनी आत्मकथा खुद लिखी थी जिसका नाम था फुतुहात ए फिरोज़शाही। फुतुहात ए फिरोज़शाही की आत्मकथा जो है किसने लिखी है? ये फिरोज शाह तुगलक ने। इसके अलावा इससे संबंधित एक और पुस्तक है जिसके लेखक हैं बर्नी। इस पुस्तक का नाम है तारीख़ फिरोज़शाही। तारीख़ी फिरोज़शाही की रचना बर्नी ने की थी, फुतुहात ए फिरोज़शाही की रचना फिरोज शाह तुगलक ने की थी खुद। फिरोज शाह तुगलक को अच्छाई और बुराई का मिश्रण कहा जाता है। कुछ अच्छे काम थे इसके, बहुत सारे विभाग वगैरह का निर्माण कराया था, और कुछ बुरे भी काम थे क्योंकि इसने हिंदुओं को बहुत ज़्यादा परेशान किया था, मुस्लिमों का बहुत ज़्यादा सहयोग किया था। और उस टाइम पे जो भारतीय जनता थी वो बहुत ज़्यादा मुस्लिम नहीं थी, हिंदू बहुत ज़्यादा संख्या में थे। इसके अलावा कहा जाता है कि इसने ससगनी नाम का सिक्का चलवाया था। ससगनी सिक्का, अद्धा और बिख नाम के सिक्के चलाए थे जो तांबे और चांदी के होते थे। अद्धा और बिख, अद्धा बिख ससगनी सिक्के किसके थे? फिरोज शाह तुगलक के। फिरोज शाह के बाद कौन कौन से शासक आए? तो गयासुद्दीन तुगलक सेकंड, अबू बक्र, मोहम्मद शाह, अलाउद्दीन सिकंदर शाह। तो ये सभी इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, ये नहीं याद रखने हमें। अंतिम शासक अगर तुगलक वंश का पूछा जाए तो वो था नासिरुद्दीन महमूद। नासिरुद्दीन महमूद जो कि अंतिम शासक था तुगलक वंश का। इसके बारे में ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि कहा जाता है कि इस शासक के टाइम पे, नासिरुद्दीन महमूद के टाइम पे जो सुल्तान की सल्तनत थी वो दिल्ली से पालम तक थी, मतलब बहुत छोटा एरिया हो गया था। सभी चीज़ें मतलब जितने भी एरियाज थे हिंदुस्तान के जो दिल्ली सल्तनत में आते थे सब स्वतंत्र हो गए थे। और इसी के टाइम पे एक आक्रमण हुआ था दिल्ली पर, तैमूर लंग का आक्रमण, जो कि तेरह सौ अट्ठानबे में हुआ था। ये डेट इंपॉर्टेंट है, ईयर इंपॉर्टेंट है, तेरह सौ अट्ठानबे। किसका आक्रमण? तैमूर लंग का आक्रमण किसके टाइम पे हुआ? नासिरुद्दीन महमूद के टाइम पे। और उसका एक प्रतिनिधि आया, तैमूर ने एक प्रतिनिधि रखा यहाँ पे अपने एक उत्तराधिकारी के रूप में, जो था खिज्र खां। इसी खिज्र खां ने बाद में सैयद वंश की स्थापना की। तो इस तरह से पूरा तुगलक वंश खत्म हो गया। अब आता है सैयद वंश। चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन तक था सैयद वंश। ये पूरा पीडीएफ और जितने पहले के पीडीएफ हो चुके हैं सब आपको test series के साथ, UPPCS TEST SERIES जो चल रही है उसी के साथ ही मिल जाएंगे। जितने पुराने पीडीएफ हैं, रिटर्न नोट्स जितने हैं या फिर Current Affairs जो है सब मिल जाएगा। test series में अब तक तेरह टेस्ट हो चुके हैं। इस संडे को चौदहवां नंबर का टेस्ट होगा जिसमें आपको डिटेल्स आंसर, डिटेल के साथ पूरे आंसर की मिलेगी। कोई भी क्वेश्चन होगा उससे संबंधित जितने प्रश्न बन सकते हैं सब मिलेंगे। ज्वाइन करने के लिए जो नंबर है इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सैयद वंश की स्थापना खिज्र खां ने की थी। तैमूर लंग का इसने पहले सहयोग किया था, तो उससे खुश होकर तैमूर लंग ने पहले इसे लाहौर, मुल्तान और दीपाल, दीपालपुर की सूबेदारी दी थी। बाद में इसने, इसने खिज्र खां ने सैयद वंश की स्थापना की, लेकिन खुद को सुल्तान की उपाधि इसने नहीं दी थी। रैयत आला कहता था खुद को। और जो सिक्के चलते थे वो तुगलक के नाम पे, नाम के ही चलते थे। जब ये आ गया था तब भी खिज्र खां आ गया था, फिर भी जो सिक्के चलते थे वो तुगलक काल के ही चलते थे। फिर अगला जो शासक था खिज्र खां के बाद सैयद वंश में वो था मुबारक शाह। ये सारे शासक जो हैं इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बस थोड़ा नाम का क्रम पता होना चाहिए। पहले खिज्र खां आया, फिर मुबारक शाह आया, इसने अपना खुतबा पढ़वाया था, सिक्का चलाया था। तो सैयद वंश का ये पहला शासक था जिसने खुतबा पढ़वाया, सिक्का चलाया, मुबारक शाह।
मुबारक शाह के संरक्षण में एक लेखक था जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसने तारीख़ी मुबारक शाही की रचना की थी। इस लेखक का नाम था याहिया बिन अहमद सरहिंदी, याहिया बिन अहमद सरहिंदी। और इसी लेखक ने फिरोज शाह तुगलक की जो नहरें अभी हमने देखा था उसके बारे में लिखा है अपने तारीख़ मुबारक शाही में याहिया बिन अहमद सरहिंदी ने। आगे बात करेंगे मोहम्मद शाह, इसके बाद आता है, ये दस साल तक रहा था। इस ये जो था मोहम्मद शाह, ये बहलोल लोदी को अपना पुत्र मानता था। अभी लोदी वंश आएगा तो बहलोल लोदी का नाम यहीं से स्टार्ट हो जाता है। मोहम्मद शाह को, मोहम्मद शाह जो है बहलोल लोदी को अपना बेटा मानता था, इसीलिए इसके बाद जो मोहम्मद शाह के बाद बेटा इसका जो राजा बना अलाउद्दीन आलम शाह, वो गुस्सा हो जाता था बहलोल लोदी से, तो बदायूं चला गया। ये पूरा जो ये शासक है, अंतिम शासक सैयद वंश का, ये बदायूं चला गया और इसके साथ ही जो बहलोल लोदी था उसने लोदी वंश की स्थापना कर दी। तो सैयद वंश का अंतिम शासक था अलाउद्दीन आलम शाह। टोटल शासक अभी देख लीजिए एक बार फिर से सैयद वंश के, खिज्र खिज्र खां, मुबारक शाह, मोहम्मद शाह, अलाउद्दीन आलम शाह। अब लोदी वंश आता है जो कि चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस तक था। ये दिल्ली सल्तनत का अंतिम जो है वंश था लोदी वंश, और ये पहला अफगानी वंश था। दिल्ली सल्तनत का अफगानी वंश कौन सा था अगर पूछा जाए तो लोदी वंश था, पहला अफगानी वंश। बहलोल लोदी इसका पहला शासक हुआ जिसने स्थापना की लोदी वंश की। मुख्य सफलता इसकी थी जौनपुर को दिल्ली सल्तनत में मिलाना। जौनपुर जो कि आज़ाद हो चुका था लगभग, उसको मिला लिया इसने फिर से दिल्ली सल्तनत में। कब मिलाया था? चौदह सौ चौरासी में, चौदह सौ चौरासी में। इसके अलावा इसने बहलोल लोदी ने बहलोली सिक्के चलाए थे, बहलोली सिक्के जो कि बाद में अकबर के टाइम तक चलते रहे थे। और इसने सबसे लंबे समय तक अगर अगर पूछा जाए सबसे लंबे समय तक कौन शासक रहा था तो बहलोल लोदी रहा था। अड़तीस वर्ष तक इसने शासन किया था। लोदी वंश का बहलोल लोदी सबसे लंबे समय तक शासक रहा था, अड़तीस वर्ष तक। मरा कैसे? लू लगने से ये मरा मारा गया था बहलोल लोदी। अगला जो शासक आया था काफ़ी महान शासक इसे कहा जाता है सिकंदर लोदी। लोदी वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक इसे माना जाता है। मूल नाम जो था निजाम शाह था। इसके बारे में सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। आगरा की स्थापना की, की थी इसने पंद्रह सौ चार में। टोटल तीन ही राजा हुए थे लोदी वंश में। पहला था बहलोल लोदी, दूसरा सिकंदर लोदी, उसके बाद आएगा इब्राहिम लोदी। सिकंदर लोदी ने आगरा की स्थापना की पंद्रह सौ चार में और वहाँ पे एक किले का निर्माण कराया था आगरा में ही, जो था बादलगढ़ का किला। आगरा की स्थापना पंद्रह सौ चार में हुई थी और आगरा को राजधानी इसने कब बनाया? पंद्रह सौ छः में, दो साल बाद। इसने गुप्तचर व्यवस्था, अपना गुप्तचर विभाग जो था बहुत सुदृढ़ कर लिया था, इसीलिए इसको जगह जगह पे सफलता मिल रही थी। इसकी सफलता का राज गुप्तचर विभाग कहा जाता है। इसने खाद्यान्न कर को समाप्त कर दिया, यानी जो अनाज था वो सस्ता उपलब्ध होने लगा लोगों को। गड़े खजाने का कुछ भी नहीं लिया था सिकंदर लोदी ने। बाकी जितने शासक होते थे गड़ा खजाना या फिर जो लूटा हुआ धन था जिसे खुम्स कहते हैं, उसका बहुत बड़ा भाग अपने पास खुद रखते थे, लेकिन सिकंदर लोदी इसमें से कुछ भी नहीं लेता था। एक इसने पैमाना माप पैमाना बनाया जिसे कहा जाता था गजे सिकंदरी। ये कितना होता था, इसकी माप कितनी होती थी? तीस इंच का होता था गजे सिकंदरी, जो काफ़ी टाइम तक अकबर के टाइम तक ये चलता रहा था। और इसमें कितने खाने होते थे? उनतालीस खाने। तीस इंच का होता था, उनतालीस खाने होते थे। ये दोनों चीज़ पता होना चाहिए। और इसने मुहर्रम और ताजिया को भी बंद करवा दिया था। एक सहिष्णु शासक था ये। जजिया लगाया था इसने।
ब्राह्मणों पे जजिया लगाया था, लेकिन मोहम्मद ताजिया को बंद करवा दिया था। और इसने एक ग्रंथ था आयुर्वेदिक ग्रंथ, उसका फारसी में अनुवाद कराया था, जो फारसी में अनुवाद होकर बना, उस ग्रंथ का नाम क्या है आयुर्वेद आयुर्वेदिक ग्रंथ का? फरहंगे सिकंदरी। फरहंगे सिकंदरी ये एक तरह का आयुर्वेदिक ग्रंथ है जो कि फारसी भाषा में लिखा गया है। गान का एक ग्रंथ इसने बनवाया जो कि फारसी भाषा का भारतीय संगीत का पहला ग्रंथ था। इसका नाम था लज्जत सिकंदरी। भारतीय संगीत का फारसी भाषा का पहला ग्रंथ था लज्जत सिकंदरी, जो कि सिकंदर शाह ने सिकंदर शाह लोदी ने बनवाया था। और ये कविताएं भी लिखता था। पूछा जाता है कि किस उपनाम से कविताएं लिखता था, तो सिकंदर नाम से नहीं लिखता था, ये गुलरुखी नाम से, गुलरुखी उपनाम से कविताएं लिखता था सिकंदर लोदी। आगे जो अंतिम शासक है लोदी वंश का वो है इब्राहिम लोदी, 1517 से 1526 तक रहा। इसने अपने छोटे भाई जलाल खां को जौनपुर को सौंप दिया था, लेकिन बाद में जौनपुर पे कब्जा कर लिया। पहले अपने भाई को दे दिया था जौनपुर, लेकिन बाद में फिर से ले लिया। इसके अलावा इसने एक युद्ध किया था, जिस युद्ध का नाम है घटोली युद्ध। पूछा जाता है घटोली युद्ध किसके किसके बीच हुआ, तो इब्राहिम लोदी और राणा सांगा के बीच में हुआ था 1517-18 में, जिसमें इसकी इब्राहिम लोदी की हार हुई थी, राणा सांगा की जीत हुई थी। इसके बाद इसकी एक महत्वपूर्ण विजय कही जाती है ग्वालियर विजय, जो कि 1517-18 में हुई थी, जिसमें ग्वालियर को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया था इब्राहिम लोदी ने। आगे बात करेंगे 1526 में पानीपत का पहला युद्ध हुआ, जिसमें बाबर आया था। बाबर ने इसे हरा दिया पानीपत के पहले युद्ध में 1526 में, और स्थापना की किसकी, मुगल वंश की, जो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अगले वीडियो में हम मुगल वंश कवर करेंगे, बाबर से शुरू करेंगे। बहुत ज़्यादा वीडियोज़ इसके नहीं होंगे, शॉर्ट में जितने भी फैक्ट होंगे बस हम सभी चीज़ें कवर कर लेंगे जो एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। test series के लिए जो लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके ज्वाइन कर सकते हैं या फिर इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।